Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की आपको लेके फीलिंग्स क्या हैं, क्या सोचते हैं आपके पर्सन आपके बारे में। ओके, तो व्यूअर्स ये एक जनरल रीडिंग है, सभी के लिए की जा रही है। आपसे रेजोनेट जितना भी हो उतना उसे क्लेम करें, उसके साथ में आपको आगे बढ़ना है। जो आपसे रेजोनेट नहीं होता उसे समझ लीजिए वो किसी और के लिए है व्यूअर्स। ओके, सो व्यूअर्स चलिए आज की रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्यूअर्स ध्यान दीजिएगा, ये एक रीडिंग Timeless Reading है, तो आपके पर्सन के साथ में जब भी आप इस रीडिंग को देखना चाहेंगे ये आपसे रीडिंग रेजोनेट होगी। ओके, तो व्यूअर चलिए स्टार्ट करते हैं। आप अपने पर्सन के बारे में सोचिए, जिस भी पर्सन के बारे में आप जानना चाहते हैं। ओके, उनका तीन बार आपको नाम लेना है और अपने माइंड को रिलैक्स रखना है और पूरी रीडिंग में उनके ऊपर अपना फोकस बनाए रखना है। इधर उधर की बातें बिल्कुल भी नहीं दिमाग में लानी है आपको, सो that आपको आपके पर्सन की एक्यूरेट फीलिंग के बारे में आप जान सकें। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं आपके जो पर्सन है उनकी एनर्जी क्या है आपको लेके और वो जो पर्सन है आपको लेके क्या फील करते हैं। Okay, so we have the Ten of Pentacle, we have Fool, Nine of Sword. Okay, we have the Temperance, Seven of Pentacle, Ten of Cups, Death and the Moon. Okay, so viewers I think आपको सारे कार्ड अच्छे से नज़र आ रहे होंगे। सबसे पहले मैं आपके लिए कुछ साइन और एलिमेंट की बात कर लेती हूँ। तो यहाँ पे टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन यहाँ पे निकल के आए हैं। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी है यहाँ पे, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस की एनर्जी है। ओके, एंड वृश्चिक राशि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है व्यूअर्स, कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए वृश्चिक राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। और एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी भी हमारे पास यहाँ पे निकल के आती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो सारी ही राशि यहाँ पे इन्वॉल्व हैं, कोई भी राशि ऐसी नहीं नज़र आती जो मिसिंग हो आपकी, आपके पर्सन की तरफ से। व्यूअर्स देखिए, अ, सबसे पहले हम आपके पर्सन की जो एनर्जी है वो यहाँ पे मैं फील कर पा रही हूँ। ये जो पर्सन है, अ, मे बी हो सकता है अपनी लाइफ में करियर को लेके या फिर अपनी लाइफ में, अ, मटेरियलिस्टिक जो इनकी, अ, नीड्स है उनको लेके, यहाँ पे मुझे उनको लेके भी परेशान नज़र आते हैं। और दूसरा मैं यहाँ पे एक एस्पेक्ट और देख पाती हूँ कि ये जो पर्सन है, अ, फैमिली को लेके भी डिस्टर्ब है काफ़ी ज़्यादा। मतलब या तो आप उनकी फैमिली हो सकते हैं या फिर फैमिली का इंटरफेरेंस इस रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हो सकता है। और ये जो पर्सन है समवेयर ये फील कर रहे हैं कि सब कुछ होते हुए भी इनके पास में इनके पास में कुछ नहीं है। मतलब आप हर तरह से अबंडेंट हो, आपके पास में सब कुछ है, फिर भी आप ऐसा फील कर रहे हो कि कुछ है ही नहीं, मैं किसी चीज़ को जी नहीं पा रहा या जी नहीं पा रही, या फिर मुझे जो चाहिए वो वो इतना सब कुछ होने के बाद में भी मिसिंग है समवेयर, है ना। तो ये एक एनर्जी निकल के आती है। और आपके पर्सन व्यूअर्स आपको लेके मुझे नज़र आता है कि कहीं ना कहीं आप अपने पर्सन से इस समय बहुत स्ट्रॉन्ग सेपरेशन झेल रहे हो, ठीक है। आपके पर्सन भी सेपरेशन में हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों के सेपरेशन बहुत मन मर्जी के साथ में हुआ है, क्योंकि अगर ये सेपरेशन ये पर्सन अपने मन के साथ में करता, ठीक है, या करती अपने मन मर्जी से करता, तो आज भी आपको खो के हो सकता है कि इसने पहले डिसीजन में भी अपनी फैमिली के इन्फ्लुएंसेस में लिया हो, या फिर इसकी सोच बहुत ज़्यादा मटेरियलिस्टिक हो, या बहुत ज़्यादा केयरलेस पर्सन हो, इसने इस रिश्ते की उतनी ज़्यादा गहराई से इस रिश्ते को ना समझा हो, ये यहाँ पे हो सकता है। ये अपनी ही धुन में थे, इनके दिमाग में कुछ और चल रहा था, समवेयर लाइक कि इनको मे बी ऐसा लग रहा था कि इनको कोई रिश्ता ऐसा चाहिए या फिर कोई मतलब किसी के साथ में ऐसे के साथ में जुड़ना है जो इनको ये सब चीज़ें दे सके, कुछ समवेयर कुछ ऐसा हो सकता है, मटेरियलिस्टिक सोच भी इनकी हो सकती है। लेकिन अभी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ व्यूअर्स कि ये पर्सन उसमें भी सेटिस्फाई नहीं है। अगर इनके पास में ये सब कुछ है, वैसे तो मुझे नज़र आ रहा है कि उसको लेके भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, लेकिन इन दिस केस कि अगर उसके उनके पास में वो चीज़ें भी हैं, पर वो आप क्या होता है ना, आप उसको होने के बाद में भी उसको खुल के नहीं जी पा रहे हो, ठीक है। तो एक मेजर प्रॉब्लम यहाँ पे ये निकल के आती है। और दूसरा मैं व्यूअर्स आपको लेके इस रिश्ते में देखती हूँ कि ये जो पर्सन है आ, आपको खो के बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव एनर्जी नज़र आती है, यानी कहीं ना कहीं इनको ऐसा लगता है कि आप इनकी लाइफ का एक ऐसा हिस्सा हो जिसको ये खोना नहीं चाहते या जिसको ये बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। मतलब आप लोगों के हो सकता है बस आप लोगों के बीच में प्यार बहुत रहा हो, बहुत ज़्यादा प्यार रहा हो। मे बी यहाँ पे कुछ लोग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में भी नज़र आते हैं, कुछ लोग होंगे यहाँ पे। लेकिन फिर भी व्यूअर्स मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ ये जो आपका रिश्ता है एक तरह का किस्सा ऐसा बन गया है जिसको वो मतलब हमेशा याद रखना चाहते हैं या फिर हमेशा याद रखेंगे भी, ये भी मैं यहाँ पे कह दूँ। और ये पर्सन व्यूअर्स अपने दिल की भावना को किसी से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा इस समय मुझे नज़र आ रहा है कि किसी से बात भी नहीं कर रहे हैं आपके पर्सन। इंट्रोवर्ट की एनर्जी नज़र आती है और एक ऐसे पर्सन की एनर्जी नज़र आती है कि ये अपने दिल की बात है, जिस लाइक एक तरह से कहते हैं ना, एक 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 ऐसा किस्सा जिसको ये किसी से शेयर भी नहीं कर पाते, किसी से बोल भी नहीं पाते, किसी को बतला भी नहीं पाते हैं। मतलब अगर उनको कोई कुछ कहने की कोशिश करता है तो ये इनको जस्ट लाइक एकदम से इरिटेशन हो जाती है। इनको ऐसा फील होता है, इनको सिर्फ आपके साथ में रहना, आपके साथ में बातें करना, आपके साथ में मिलना जुलना, ये सब चीज़ें इनको बहुत पसंद आती हैं आपके पर्सन को। और करंटली मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि इनकी लाइफ में आ, कुछ ऐसी चीज़ें हो गई हैं, कुछ ऐसे मोमेंट आ गए हैं, कुछ ऐसी घटनाएँ घट गई हैं आफ्टर दिस सेपरेशन आपके लाइफ में भी जो हुआ है, जिससे ये अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहे हैं। इनको बहुत ज़्यादा घुटन सी होती है, अकेलापन सा होता है। मे बी ये भी वही व्यूवर्स यहाँ पे पॉसिबल है कि इस रिश्ते को बचाने के लिए, इस रिश्ते को कहीं ना कहीं सेपरेट रखने के लिए इन्होंने अपने लेवल पे जो भी ये कर सकते थे, अपने लेवल पे जो भी ये एक्शन ले सकते थे, इन्होंने लेने की कोशिशें की थी, पर कहीं ना कहीं इनके हाथ में सिर्फ नाकामयाबी लगी। और मैं अभी आप, आपके पर्सन की लाइफ में देख रही हूँ व्यूवर्स कि ये ऐसा ही फील कर रहे हैं कि मैं, मैं मतलब मैं हूँ क्यों, मेरी लाइफ है क्यों, मैं क्यों रह रहा हूँ इस दुनिया के अंदर जब मेरे साथ में मेरा पार्टनर ही नहीं है, यानी आप नहीं उनके साथ में। तो ये ऐसा ही यहाँ पे दिखा रहे हैं कि इनको ये रिश्ता बहुत चाहिए, यानी आप बेसिकली आप चाहिए। और ये पर्सन व्यूवर्स कहीं ना कहीं मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि ये एक वेट कर रहे हैं इस रिश्ते के ठीक होने का, या इस जो ये प्रॉब्लम इनकी लाइफ में आ गई है उसके ठीक होने का, ठीक है। आपको लेके ये फीलिंग्स व्यूवर्स ये दर्शाती है कि ये जो पर्सन है आपको खोना नहीं चाहते, इवन दो खो चुके हैं अगर देखा जाए तो, लेकिन फिर भी एक दिल में उम्मीद लेके चल रहे हैं कभी ना कभी तो ये रिश्ता ग्रो होगा, ठीक है। क्योंकि इन्होंने इस रिश्ते को जिया है, इस इस रिश्ते को फील किया है, आपको फील किया है, और वो प्यार, वो अपनापन जो इनको आपसे मिला वो इनको कहीं नहीं मिला, ठीक है। मतलब सब मतलब क्या होता है ना, आपकी एक अबंडेंट फैमिली है, सब कुछ है आपके पास में, पर still you are feeling like alone, ठीक है। और वो खालीपन जो इनकी लाइफ में था, वो खालीपन सिर्फ आपकी लाइफ, उनकी लाइफ में सिर्फ आपने ही भरा है, कोई और उनको वो वो खुशी दे ही नहीं पाया जो आपने दी है। तो कहीं ना कहीं व्यूवर्स मैं आपके पर्सन को देख रही हूँ कि ये जो पर्सन है फ़िलहाल आपके इस रिश्ते में कम बैक करने को लेके, ठीक है, इस रिश्ते को हील होने को लेके, इस रिश्ते को फिर से रिन्यूअल जो हम कह सकते हैं उसको लेके एक वेट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि इनको कहीं ना कहीं थोड़ा वेट करना पड़ रहा है। ये वेट करना इनके लिए उतना ही भारी जितना आपके लिए हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल व्यूवर्स ये जो पर्सन है आपको एक तरह का मैसेज ये देने की कोशिश कर रहे हैं, I am waiting, I am waiting for you, ठीक है। तो कुछ ऐसी एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे नज़र आती है। चलिए देखते हैं यहाँ पे और क्या है आपके लिए। अभी फ़िलहाल ये कहा जा सकता है कि ये सिर्फ अपनी जो बिगड़ी हुई सिचुएशन है और उसको काफ़ी ज़्यादा ये संभालने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बहुत बहुत मिस कर रहे हैं व्यूवर्स आपके पर्सन। ये सेपरेशन, ये अभी ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये सेपरेशन मुझे नहीं चाहिए, मुझे आपके साथ में जुड़ना है, मुझे आपके साथ में रहना है, मुझे आपके साथ में कम बैक करना है, ठीक है। यही एक मेच्योरिटी यहाँ पे दिखाते हुए मुझे आपके पर्सन यहाँ पे नज़र आते हैं। क्रिएटिविटी, Clinging to the past, creator and the silence, abundance and inner voice. देखो व्यूवर्स, आपके पर्सन का जो एक ये सिर्फ और सिर्फ पास्ट में अटके रहते हैं, यानी पास्ट क्या है अभी प्रेजेंट चल रहा है, ठीक है। तो ये पर्सन हमेशा आपके साथ में जो पास्ट में जो रिलेशनशिप आपका बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल रहा है, एक बहुत ज़्यादा, अ, जहाँ पर आपने बैठ के हो सकता है कि काफ़ी घंटों घंटों बातें की हों, घंटों घंटों एक दूसरे के साथ में स्पेंड किए हों, ठीक है। मोमेंट्स आपके बहुत ज़्यादा रोमांटिक हो सकते हैं, एक फुलफिल जो कर दे किसी को, किसी के दिल को जीत ले, वैसी मोमेंट्स मुझे यहाँ पे फील होते हैं। और आप लोगों के बीच में कहते हैं ना एक क्लोजनेस काफ़ी रही है। तो ये पर्सन व्यूअर्स हमेशा से ही, मतलब ये मुझे नज़र आता है कि ऐसी ज़िंदगी जीना भी चाहते थे और इनको आपके साथ में मिली भी। तो ये जो पर्सन है आप लोगों की जो सेपरेशन के बाद भी ये पर्सन सिर्फ उन्हीं बातों में अटके रहते हैं, उन्हीं यादों में अटके रहते हैं, उन्हीं चीज़ों में ये, अ, मुझे फंसे हुए नज़र आते हैं। ये प्रेजेंट मोमेंट को अपनी लाइफ में ना तो जी पा रहे हैं, ना ये जीने, जीना चाहते हैं। ये क्या चाहते हैं, जो पास्ट में इतना अच्छा इनको ये रिश्ता मिला, ठीक है, ये बस ये रिश्ता इनकी लाइफ में दोबारा से आ जाए और ये इसी रिश्ते को फिर से मतलब फिर से ग्रो करना चाहते हैं, फिर से ये इस रिश्ते को जीना चाहते हैं। ये साइलेंस की एनर्जी गाइस यहाँ पे दिखा रही है कि ये जो पर्सन है यहाँ पे बहुत साइलेंटली, ठीक है, बिना किसी को कुछ बताए, बिना किसी को कुछ कहे, सिर्फ वर्क कर रहे हैं। मे बी इनर वर्क बहुत ज़्यादा कर रहे हैं ये जो पर्सन है। मे बी मैनिफेस्टेशन यहाँ पे मुझे फील होता है कि ये जो पर्सन है मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हैं, ठीक है, अ, ताकि वो इस रिश्ते को फिर से अपनी लाइफ में पा सकें, आपको अपनी लाइफ में पा सकें, क्योंकि ये आपको खोना नहीं चाहते हैं। ये यहाँ पे बहुत ही स्ट्रांगली मैसेज निकल के आता है, क्योंकि इनके लिए ये रिश्ता ना व्यूअर्स देखो इतना कितना सुंदर है, कितना क्रिएटिव है, जहाँ पे चारों तरफ से इनको खुशी ही खुशी मिल रही है, जो ये जीना चाहते हैं वैसे जी पा रहे हैं। तो ये व्यूअर्स कहा जा सकता है, अगर आप इस पर्सन का वेट कर रहे हो, आपको लगता है कि ये रिश्ता ख़त्म हो गया लेकिन पता नहीं मैं इसका क्यों वेट कर रही हूँ या क्यों वेट कर रहा हूँ, तो व्यूअर्स आप ये जान लो ये जो पर्सन है ये भी आप ही का वेट करे। अगर आपको ऐसा फील हो रहा है कि मैं ही पागल हुए जा, चला जा रहा हूँ, इस सेपरेशन के बाद में सिर्फ मैं ही उसे मिस कर रहा हूँ, मैं ही उसे उसके लिए तड़प रहा हूँ, मैं उसके लिए याद कर रहा हूँ, तो व्यूअर्स मैं आपको बता दूँ ये जितना आप इसके लिए परेशान हो इस पर्सन के लिए, ये भी पर्सन उतना ही आपके लिए परेशान है, ठीक है। आपको उतना ही ये भी पाना चाहते हैं, आपके साथ में उतना ही ये भी कनेक्ट होना चाहते हैं, क्योंकि आप, आप खुद जानते हो आप इस पर्सन के साथ में किस तरह से कनेक्टेड रहे हो। तो ये जो पर्सन है व्यूअर्स मे बी समवेयर ये मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि ये आपसे सेपरेट तो हुए हैं, पर फिर भी आपको एक अपना फैमिली ही मानते हैं, जैसे कि उनके लिए अगर कोई और इस दुनिया में इतनी इंपॉर्टेंस नहीं रखता जितनी आप इंपॉर्टेंस रखते हो, ठीक है। क्योंकि ये व्यूअर्स बॉटम से हमारे पास एनर्जी आई है, देखो थंडरबोल्ट एंड अबंडेंस दोनों एक, एक दूसरे के पूरक नज़र आ रहे हैं, यानी टूटना और बिखरना भी इस रिश्ते में और इस रिश्ते में खुशियाँ वो भी नज़र आती हैं। तो ये पर्सन व्यूअर्स मुझे एक चीज़ ये मैसेज देते हुए आपके पर्सन नज़र आते हैं कि अगर हम दूर हुए हैं तो क्या हुआ, हम फिर से करीब ज़रूर आएंगे। अगर हम हमें दूर करा गया है तो क्या हुआ, हम दोनों का प्यार तो कोई हम दोनों से दूर नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये व्यूवर्स मैं आपके लिए मैसेज यहाँ पे इस पर्सन का देख पा रही हूँ। थंडरबोल्ट आपके रिलेशनशिप में आया है, टावर मूवमेंट आया है, इस पर्सन को आपसे दूर भी किया गया है, पर फिर भी ये पर्सन कहीं ना कहीं आपका मुझे यहाँ पे वेट करते हुए ही नज़र आते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये पर्सन आपको लेके आपसे कब तक ये पर्सन बात कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि इनका तो सिर्फ एक मुझे नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं ये सिर्फ अभी वेट कर रहे हैं, ठीक है। देखते हैं आप दोनों की कब तक बात हो सकती है, ये पर्सन नेक्स्ट नेक्स्ट एक्शन क्या लेंगे। Next Action देख लेते हैं पहले, उसके बाद हम देखते हैं बात कब तक हो सकती है। Next Action ये क्या लेंगे। Okay, so we have this six of cups की एनर्जी नेक्स्ट एक्शन में आई है निकल के। ये पर्सन व्यूवर्स आपके साथ में मे बी आपको किसी तरह का कोई ऑफ़र कर सकते हैं, किसी तरह का कोई बातचीत वगैरह भी कर सकते हैं, वो भी यहाँ पे नज़र आ रहा है। कोई मीटिंग भी कर सकते हैं ताकि आपका रिश्ता फिर से हील हो, या आपको मीटिंग के लिए बोल भी सकते हैं चलो कहीं बाहर मिलते हैं, ठीक है, कहीं चलते हैं, ये भी यहाँ पे नज़र आता है। हम्म, देखो टेन ऑफ सोर्ड है, ये आपके साथ में भी हो सकता है आपको बोले कि हम दोनों कहीं जाके अपनी लाइफ नई से शुरू कर सकते हैं। ये भी देखो कुछ लोगों के लिए मैसेज है, सबके लिए नहीं है ये वाला, ठीक है। क्योंकि मैं देख रही हूँ ये अपनी लाइफ को ऐसा ही फील करें कि इनकी लाइफ ख़त्म हो गई, सब कुछ ख़त्म हो गया। तो ये मे बी बहुत समय से डिसीजन में थे, बहुत समय से उन्होंने कई बार कोशिश भी की है सब कुछ छोड़ छाड़ के आपके पास आ जाए, ऐसा भी यहाँ पे पॉसिबल है, लेकिन नहीं आ सके क्योंकि इनको इनको लग रहा था एक तरह का डर कि क्या ये हो पाएगा, क्या ये कर पाएंगे, क्या इनसे ये मुमकिन है, ठीक है। तो एक तरह की देख रही व्यूवर्स की जब इंसान के ऊपर स्ट्रेस बहुत ज़्यादा हावी हो जाता है, जब इंसान अपनी बर्दाश्त करने की एक सीमा जो होती है उसको जब लांघ जाता है, तब कहीं जाके वो स्टेप लेता है ये, राइट। तो मैं व्यूवर्स आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए सिर्फ एक ही मैसेज देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं ये एक तरह की तैयारी में, एक तरह का निर्णय लेने की तैयारी में नज़र आते हैं कि वो आपके साथ में आएँ, वो आपके साथ में कनेक्ट हों और आपको ये ऑफ़र दे सके या फिर आपसे ये ऑफ़र ले सके, ठीक है। अच्छा, मुझे एक चीज़ व्यूवर्स यहाँ पे एक डाउट भी नज़र आता है, समवेयर इनको ऐसा लगता है कि मैं तो ऐसी सोच रही हूँ या मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि मैं आपसे कनेक्ट हूँ, आपके साथ में अपनी नई लाइफ को शुरू करूँ, पर क्या आप इसके लिए रेडी हो? ठीक है, क्या आप इसके लिए रेडी हो? क्या आप इनको एक्सेप्ट करोगे? क्या आप इनके साथ में ये लाइफ को बिताना चाहोगे? क्या आप इनके साथ में इनका साथ निभाना चाहोगे? क्योंकि इनकी लाइफ में ऑल ऑलरेडी कई सारे मतलब प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं, कई बार ये प्रॉब्लम ऐसी फेस कर चुके हैं, कई बार इनको ऐसा फील हुआ है कि इनकी लाइफ मतलब इनकी लाइफ में कुछ है ही नहीं, लेकिन आप ही एक ऐसे पर्सन रहे हो जिन्होंने इनको एक हैप्पीनेस दी है। तो मैं यहाँ पे व्यूवर्स आपके पर्सन की तरफ से एक ही मैसेज देख पाती हूँ कि समवेयर इनको थोड़ा सा आपके ऊपर भी डाउट होता है कि पता नहीं आपके मन में ये रिश्ता निभाने की मतलब बात है या नहीं है, इनको ये भी नहीं पता, ठीक है। तो कुछ मुझे ऐसी प्रॉब्लम यहाँ पे नज़र आती है। देखते हैं आप दोनों में कब तक बात हो सकती है।
तो देखो इनको ना, इनको जो ये स्टेप तो लेना है आपकी तरफ, ये एक्शन तो लेना है स्ट्रांगली, लेकिन समवेयर व्यूअर्स देखो इंसान के मन में ना जब इतना बड़ा कोई स्टेप लेने जा रहा होता तो डाउट होता है, क्या सामने वाला पर्सन भी रेडी है जिस तरह से मैं उसके लिए सोच रहा हूँ या मैं उसके लिए सोच रही हूँ। तो ये एक मेजर प्रॉब्लम यहाँ पे हो जाती है, है ना। चलिए देखते हैं ये आपसे कब तक बात कर सकते हैं इस, इस कनेक्शन को लेके। Please universe angels please guide करें, इनके पर्सन इनसे कब तक बात कर सकते हैं, प्लीज़ वो हमें बताएं। ओके, हम्म व्यूअर्स देखो थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि मैंने एक बार बोला था आपसे कि ये आ, सोच रहे हैं इस इतना बड़ा स्टेप लेने को लेके, तो मे बी वन वीक या वन मंथ, ठीक है, इतना टाइम आपके लिए लग जाएगा। तो ये जो पर्सन है इसके लिए आसान नहीं होगा ये स्टेप लेना, काफ़ी बड़ा स्टेप है, काफ़ी मेजर स्टेप है और ये आ, इन चीज़ों को अपनी लाइफ में ऑलरेडी फेस भी कर रहे हैं। तो काफ़ी प्लानिंग और काफ़ी प्रिपरेशन के बाद में, काफ़ी सोचने के बाद में तो कहीं जाके ये पर्सन आपकी तरफ ये एक्शन लेंगे और राइट टाइम राइट मोमेंट और काफ़ी सारी चीज़ों को एनालाइज करने के बाद में ये एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन हाँ, ये नज़र आ रहा है कि हाँ ये एक्शन लेंगे, लेकिन टाइम उसके लिए मैंने आपको बता दिया वन वीक या मैक्सिमम तो मुझे वन मंथ की एनर्जी नज़र आती है। तो नियर बाय वन मंथ तक आप लोग वेट करो और इस पर्सन की तरफ से आपको जो ये इतनी बड़ी बात सुनने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये है व्यूअर्स रीडिंग आपके लिए। आई होप आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई होगी, अगर हुई है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए इस वीडियो को अगर नहीं किया है तो ऐसी और रीडिंग्स के लिए। एंड व्यूअर्स पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे ऊपर दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा पर्सनल रीडिंग पेड होती है। ओके सो व्यूअर्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care self, God bless viewers, thank you watching guys, bye bye.